देखिए, ये mixer grinder ख़राब है, ये ऑन नहीं होता है। मैंने इसमें लाइन दे रखे हैं, देख लीजिए, यहाँ पर मैंने प्लग लगा रखे हैं, इसमें लाइन आ भी रहा है, लेकिन ये ऑन नहीं हो रहा है। देखिए, मैं इसके switch को दबाता हूँ, फिर भी ये नहीं घूमता है। देख लीजिए, देखिए ये नहीं घूम रहा है। देखिए अब भी नहीं घूम रहा है। देखिए ये बिल्कुल नहीं घूम रहा है किसी भी switch के दबाने पर। देख लीजिए, ये बिल्कुल ही नहीं घूम रहा है। तो मैं अब आपको दिखाता हूँ। देखिए, मैं इसे इस तरह से पलट देता हूँ और आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर भी एक switch है, देख लीजिए, ये इस switch को भी दबाने पर ये काम नहीं कर रहा है। देख लीजिए, इस switch को मैं दबा देता हूँ, फिर भी ये काम नहीं कर रहा है। जबकि देखिए यहाँ पर ये वाला switch पहले से दबा हुआ है। तो मैं इसे खोलता हूँ, खोलने के बाद आपको दिखाता हूँ इसमें क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। देखिए, मैंने इसे खोल दिए हैं और आप यहाँ पर देखिए, इस जगह पर एक overload switch है, ठीक है। यही वाला जो मैं इसे दबा रहा था, ये overload switch है। इस overload switch को overload protector, circuit breaker, cut out switch के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। अब मैं इस overload switch के दोनों पिन को मैं शॉर्ट करूंगा। तो इसे शॉर्ट करने के लिए मैं एक screwdriver लेता हूं और इसे इस प्रकार से दोनों पिन को एक साथ शॉर्ट कर दूंगा। तो क्या होता है देखिए, देखिए ये सही घूम रहा है। तो मैं फिर से इस overload switch के दोनों पिन को शॉर्ट करता हूं। देखिए ये बिल्कुल सही घूम रहा है। इसका मतलब ये है कि ये वाला जो overload switch है, ये वाला, यही ख़राब है, तो इसे बदल देना होगा। तो इसे बदलने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको करना ये है कि आपको प्लग निकाल लेना है यहाँ से लाइन से। तो देखिए मैंने प्लग निकाल दिए हैं। प्लग को निकाल कर ही काम करना है, नहीं तो आपको करंट लग सकता है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, अब आपको करना यह है कि इसमें जो ये वाला वायर है इसे इस तरह से निकाल लेना है और इस वायर को भी निकाल लेना है। इस तरह से दोनों वायर निकल गया। अब देखिए यहाँ से आपको खोलना है, तो इसके लिए आपको नोज प्लास लेना होगा। तो इस तरह से नोज प्लास लेकर आप इसे इस तरह से घुमाकर खोल सकते हैं, ठीक है। ये आराम से खुल जाएगा।
देखिए ये खुल गया। अब देखिए आप यहाँ पर देख सकते हैं इसमें लिखा हुआ है, देखिए यहाँ पर 1.5 ए, यानी कि ये डेढ़ एम्पेयर का overload switch है, ठीक है। मैं इसके जगह पर देखिए ये यहाँ पर दो एम्पेयर लिखा हुआ है, तो यानी कि ये दो एम्पेयर का overload switch है, तो मैं इसे ही लगा दूंगा। इसे लगाने के बाद आपको दिखाता हूँ। देखिए मैंने इसे लगा दिए हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ इस तरफ। अब देखिए आप चाहें तो इन दोनों वायर को देखिए इस तरह से आप लगा सकते हैं या फिर इसे पलट कर भी लगा सकते हैं। इसमें उल्टा सीधा नहीं होता है, आप किसी तरह से ये वायर लगा सकते हैं, ठीक है। तो इसे मैं लगा देता हूँ। इन छोटे-छोटे कामों के लिए आपको दूसरे के ऊपर निर्भर रहना पड़ेगा, ये अच्छी बात नहीं है, ये आप खुद कर सकते हैं। तो अब मैं इसे फिट कर देता हूँ। फिट करने के बाद आपको दिखाता हूँ, ठीक है। देखिए मैंने इसे अच्छी तरह से फिट कर दिए हैं। अब मैं इसमें लाइन देखिए यहाँ पर मैं दे चुका हूँ, यानी प्लग लगा चुका हूँ। अब मैं इसके switch को दबाता हूँ और देखता हूँ क्या होता है। देखिए ये बिल्कुल सही घूम रहा है। तो ये overload switch ख़राब था जिसके कारण ये प्रॉब्लम आ रहा था। तो दोस्तों आप भी इस तरह से अपने mixer grinder को बना सकते हैं, ये बहुत ही आसान काम है। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को अपने दोस्तों अपने रिश्तेदारों में शेयर ज़रूर करें ताकि उन्हें भी इस वीडियो से हेल्प मिल सके, ठीक है।